उत्तर प्रदेश यानी अनंत संभावनाओं का प्रदेश। उत्तर प्रदेश को राजनीति के केंद्र के रूप में भी जाना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश के हर व्यक्ति के खून में राजनीति है, और ऐसा हो भी क्यों ना। आपको जानकर आश्चर्य होगा, अब तक भारत में हुए कुल चौदह प्रधानमंत्रियों में से नौ प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से ही हुए हैं। आज उत्तर प्रदेश की राजनीति की चर्चा हम नहीं करेंगे। आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमाओं की। उत्तर प्रदेश किन किन राज्यों के साथ अपनी सीमाएं साझा करता है। लेकिन उसके पहले आइए उत्तर प्रदेश की तुलना हम एक ऐसे जानवर से करते हैं। ये तुलना करने का आधार बस इतना है कि आप उसके जिलों को आसानी से समझ सकें या याद कर सकें। स्क्रीन पर आपको एक सींग वाला गेंडा नजर आ रहा होगा और इसके बगल में ही आपको उत्तर प्रदेश का नक्शा भी दिख रहा होगा। उत्तर प्रदेश का जो मैप है वो कमोबेश एक सींग वाले गेंडे की तरह ही है, जिसकी सींग है सहारनपुर, जिसकी पूंछ है बलिया, जिसका पहला पैर है ललितपुर और जिसका दूसरा पैर है सोनभद्र। अब आइए उत्तर प्रदेश की सीमाओं की बात करते हैं। उत्तर प्रदेश आठ राज्यों के साथ अपनी सीमाएं साझा करता है। इसमें एक केंद्र शासित प्रदेश भी है जिसके साथ उत्तर प्रदेश अपनी सीमा साझा करता है और उत्तर प्रदेश एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बनाता है और यह सीमा वह नेपाल के साथ बनाता है। आइए जानते हैं उत्तराखंड राज्य से कौन-कौन से उत्तर प्रदेश के जिले मिलते हैं। अगर उत्तराखंड की बात करें तो उससे मिलने वाले जिले हैं सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली और पीलीभीत। पीलीभीत से ही नेपाल की सीमा शुरू हो जाती है और नेपाल से मिलने वाले जिले हैं पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज। महाराजगंज के साथ ही बिहार की सीमा शुरू हो जाती है। तो बिहार से मिलने वाले जिले हैं महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र। सोनभद्र एक ऐसा जिला है जो चार राज्यों के साथ अपनी सीमाएं साझा करता है। ये राज्य हैं छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, बिहार और झारखंड। उत्तर प्रदेश की सीमाएं सबसे अधिक मध्य प्रदेश राज्य के साथ जुड़ती हैं। मध्य प्रदेश के साथ उत्तर प्रदेश के ग्यारह जिले जुड़ते हैं। वो जिले हैं सोनभद्र, मिर्जापुर, जी हाँ मिर्जापुर वही कालीन भैया वाला, प्रयागराज, चित्रकूट, बांदा, महोबा, झांसी, ललितपुर, जालौन, इटावा और आगरा। राजस्थान की अगर बात करें तो राजस्थान से उत्तर प्रदेश के दो जिले मिलते हैं, मथुरा और आगरा। अब हरियाणा की अगर बात करें तो हरियाणा से उत्तर प्रदेश के कुल छह जिले मिलते हैं। ये हैं मथुरा, अलीगढ़, गौतम बुद्ध नगर, बागपत, शामली और सहारनपुर। सहारनपुर की कुछ सीमा हिमाचल प्रदेश से भी मिलती है। अगर दिल्ली की बात करें तो दिल्ली से उत्तर प्रदेश के दो जिले मिलते हैं, गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर। अगर बात किया जाए उत्तर प्रदेश के सबसे पश्चिमी जिले की तो उसका नाम है शामली, जबकि बलिया उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला है। और अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश के सबसे उत्तरी जिले की तो वो है सहारनपुर और उत्तर प्रदेश के सबसे दक्षिणी जिला है सोनभद्र। Thank you.